हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. और दोस्तों आज हम बात करेंगे इंजेक्शन नेक्सबॉलिक के बारे में कि किस कंपनी का प्रोडक्ट है, पशुओं में किस किस कंडीशन में आप इस इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं, पशुओं में इस इंजेक्शन को देने की डोज क्या है। तो दोस्तों इंजेक्शन नेक्सबॉलिक के रिगार्डिंग पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो दोस्त मेरे चैनल पर नए आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों इंजेक्शन नेक्सबॉलिक इंटास कंपनी का एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है। दोस्तों सबसे पहले बात अगर हम इस प्रोडक्ट के अगर कंटेंट की करें तो इस प्रोडक्ट में जो कंटेंट डाला गया है वो है मिथाइल एर्गोमेट्राइन, जो कि इसमें 0.2 एम जी पर एम एल के हिसाब से डाला गया है। दोस्तों अब बात करते हैं कि पशुओं में किस किस कंडीशन में आप इस इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों अगर पशु में डिलेड यूट्राइन इन्वॉल्यूशन की अगर प्रॉब्लम है कि पशु में प्रसव के बाद पशु की जो बच्चादानी है वो अपनी नॉर्मल अवस्था में नहीं आ पा रही है, तो उस केस में चॉइस ड्रग के रूप में आप इस इंजेक्शन का यूज़ पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों कई जानवरों में पार्चुरेशन के बाद हमें अक्सर ब्लीडिंग की समस्या देखने को मिलती है, जिस वजह से पशु प्रसव के बाद बहुत ज़्यादा कई पशुओं में ब्लीडिंग होना स्टार्ट हो जाती है और कई बार वो ब्लीडिंग बहुत दिनों तक होती रहती है, जिस वजह से पशु बहुत ज़्यादा कमज़ोर फील करता है और डल हो जाता है। अगर इस तरह की समस्या अगर आपको अपने जानवर में देखने को मिल रही है तो उस केस में भी चॉइस ड्रग के रूप में आप इस इंजेक्शन का यूज़ पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर पशु में प्रसव के बाद अगर पशु में प्रोलैप्स की समस्या अगर आपको देखने को मिल रही है, जिसे हम पशु में भार डालना या फूल दिखाना भी कहते हैं, तो उस केस में भी चॉइस ड्रग के रूप में आप इस इंजेक्शन का यूज़ पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर पशु में नॉर्मल पार्चुरेशन की जगह अगर पशु की सर्जरी अगर हुई है, पशु में सर्जरी के द्वारा अगर बच्चा निकाला गया है, तो उस केस में भी सपोर्टिव ड्रग्स के रूप में आप इस इंजेक्शन का यूज़ पशु में कर सकते हैं। दोस्तों इंजेक्शन नेक्सबॉलिक पशुओं में एक बेस्ट यूट्राइन मैनेजमेंट के तौर पे काम करता है। इसको लगाने से पशु में डिलेड ओवुलेशन की समस्या खत्म हो जाती है, कई जानवरों में अगर एक्सेस ब्लीडिंग की समस्या है वो खत्म हो जाती है और साथ में अगर जानवरों में प्रोलैप्स की अगर समस्या आ रही है वो समस्या भी इस इंजेक्शन को लगाने के बाद पशु में ख़त्म हो जाती है। दोस्तों अब बात अगर हम इस इंजेक्शन के पशुओं में अगर डोज की करें तो दोस्तों कैटल बफ और मेयर के केस में two to five M G per K G body weight के हिसाब से आप इस इंजेक्शन का यूज़ पशु में कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों छोटे जानवरों में शीप, गोट और सो के केस में zero point five to one M G per K G body weight के हिसाब से आप इस इंजेक्शन का यूज़ पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इस इंजेक्शन के पशुओं में अगर हम रूट की अगर हम बात करें तो दोस्तों बड़े जानवरों में कैटल बफ और मेयर के केस में इंट्रामस्कुलर और इंट्रावेनस दोनों रूट से आप इस इंजेक्शन का यूज़ पशु में कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों छोटे जानवरों में शीप, गॉट और सो के केस में सिर्फ इंट्रामस्कुलर ही आप इस इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों इंजेक्शन नेक्सबॉलिक एक बहुत ही बेहतरीन इंजेक्शन है और जब कभी भी आप इस इंजेक्शन का यूज़ पशुओं में करेंगे तो बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आपको इस इंजेक्शन के पशुओं में देखने को मिलेंगे। तो I hope दोस्तों कि आपको मेरी ये जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में नए टॉपिक और उसकी फुल इन्फॉर्मेशन के साथ।